परिवहन के विभिन्न प्रकारों में से जल परिवहन, जैसे विभिन्न प्रकार वायु परिवहन, रेल परिवहन, आपका सड़क परिवहन और जल परिवहन। इनमें सबसे जो सस्ता परिवहन है वो है जल परिवहन। इसमें भारी जो सामान है उनका आसानी से परिवहन किया जाता है और इस मार्ग के लिए रखरखाव की कोई आवश्यकता नहीं होती। भारत में जल परिवहन प्राचीन समय से ही होता आ रहा है। हमारे इतिहास पर हम दृष्टिपात डालें तो चोल राजाओं का जल परिवहन पर एकाधिकार था, उनके पास जहाजी बेड़ा भी था। मेगस्थनीज जिसने इंडिका पुस्तक लिखी उसमें वर्णन किया है कि मेगस्थनीज के साथ में एरियन नाम के विद्वान ने भी वर्णन किया है कि भारत में सिंधु और उसकी सहायक नदियां, जो सिंधु और उसकी तेरह सहायक नदियां और साथ में गंगा और उसकी गंगा सहित सत्रह सहायक नदियां, इन सब में प्राचीन काल में भी जल परिवहन होता था, जल परिवहन संचालित था। अब जल परिवहन को हम दो भागों में बांटते हैं, आंतरिक जल परिवहन और महासागरीय जल परिवहन। हमारे देश में आंतरिक जल मार्ग अभी प्रारंभिक अवस्था में ही है। यह हमारे कुल परिवहन का केवल एक प्रतिशत प्रदान करता है। भारत में जलमार्गों की कुल लंबाई चौदह हजार पाँच सौ पाँच सौ किलोमीटर है। हमारे यहाँ के इतिहास में, हमारे भारतीय के, हम थोड़ा सा पीछे चले हैं कि जो पिछली शताब्दी है, बीसवीं शताब्दी है, अभी इक्कीसवीं शताब्दी चल रही है, बीसवीं शताब्दी में ब्रह्मपुत्र नदी में डिब्रूगढ़ तक और गंगा नदी में पटना के आगे तक, यमुना और यमुना में आगरा तक में स्टीमर चला करते थे। रेल मार्गों के विकास के कारण आंतरिक जल परिवहन कम होने लगा, किंतु इसके विकास के लिए अभी भी पर्याप्त संभावनाएं हैं। भारत व्यापारिक जहाजरानी बेड़े की दृष्टि से विश्व में सोलहवें स्थान पर है। भारत में आंतरिक जल मार्ग, आंतरिक जल परिवहन और महासागरीय जल परिवहन, इन दोनों को अपन अलग अलग करके पढ़ेंगे। पहले हम लेते हैं आंतरिक जल परिवहन। भारत के पास अंतर्देशीय जहाजरानी के लिए चौदह हजार पाँच सौ किलोमीटर का जलमार्ग है। इस जलमार्ग में नदियां और नहरों का योगदान ज़्यादा है, झीलों का योगदान कम है। इसमें से भी बड़ी नदियों के तीन हजार सात सौ किलोमीटर लंबे मार्ग यंत्रीकृत नौकाओं द्वारा नौगम्य है, यानी इनमें जो नौकाएं चलती हैं वो यंत्रीकृत हैं, उसमें इंजन लगे हुए हैं। इसमें से भी 3700 किलोमीटर लंबे मार्ग में से भी 2000 किलोमीटर लंबे जलमार्गों का ही प्रयोग किया जाता है और 1700 किलोमीटर जलमार्गों का अभी प्रयोग नहीं किया जाता। इसके अतिरिक्त देश में 4300 किलोमीटर लंबी लंबाई रखती हैं नौगम्य नहरें, यानी जिनमें नावें चला सकते हैं। ऐसी नहरों की जो कुल लंबाई है वो है 4300 किलोमीटर। इस 4300 किलोमीटर में से भी केवल 900 किलोमीटर किलोमीटर लंबे नहर मार्ग ही यंत्रीकृत जलपोतों द्वारा नौगम्य है। इस तरह से हम देखते हैं कि यहाँ जो आंतरिक जलमार्ग है वो उसका इतना विकास नहीं हुआ है। भारत में सर्वाधिक आंतरिक जलमार्ग में जो सबसे ऊपर टॉप राज्य है उसका नाम है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के बाद में अगला नंबर पश्चिम बंगाल का है। फर्स्ट नंबर पर हम उत्तर प्रदेश को रखेंगे, सेकंड पर पश्चिम बंगाल है, थर्ड नंबर पर आंध्र प्रदेश और फोर्थ नंबर पर असम, फिफ्थ नंबर पर केरल, सिक्स्थ नंबर पर बिहार और सेवंथ नंबर पर है उड़ीसा। इस तरह से क्रमशः देश के आंत, सर्वाधिक आंतरिक जलमार्ग वाले राज्य हुए क्रमशः उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, असम, केरल, बिहार और उड़ीसा। अब हम बात करेंगे भारत के प्रमुख राष्ट्रीय जलमार्ग कौन-कौन से हैं। भारत में अभी तक भारत सरकार ने छह महत्वपूर्ण जलमार्गों को राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया है। उनमें सबसे पहले काम किया गया जलमार्ग प्राधिकरण का गठन। जलमार्ग के लिए 27 अक्टूबर सन 1986 को भारतीय देशीय जलमार्ग प्राधिकरण का गठन किया गया। नदियों में स्थायी जलमार्ग विकसित करने के लिए सरकार ने छह महत्वपूर्ण जलमार्ग जो जिनको राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया है उनको हम बारी बारी से देखते हैं। सबसे पहले लेते हैं हम राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक। यह 1986 में घोषित किया गया था, 27 अक्टूबर 1986 को। National waterway नंबर वन, इसकी कुल लंबाई है 1620 किलोमीटर, 1620 किलोमीटर लंबा है, जो पश्चिम बंगाल में हल्दिया से लेकर उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद तक है।
और इसके बीच में जो अन्य स्थान है वाया फरक्का, ये फरक्का बीच में है, पटना इस इसी में है, इसी के बीच में, और इलाहाबाद तक है ये। तो इसको बोलेंगे national waterway नंबर वन, जो उन्नीस सौ छियासी में घोषित किया गया था। एक हज़ार छः सौ बीस किलोमीटर लंबा है। इस वाटरवे को, इसका विकास तीन भागों में बांटकर किया गया। पहले भाग में हल्दिया से फरक्का तक 560 किलोमीटर, दूसरे भाग में फरक्का से पटना तक 460 किलोमीटर और तीसरे भाग में पटना से लेकर उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद तक 600 किलोमीटर। सन उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में पटना से गाजीपुर तक इसमें स्टीमर सेवा शुरू की गई थी। इलाहाबाद से आगरा के बीच में पर्याप्त जल होता है, जिससे ये स्टीमरों के चलाने के लिए उपयुक्त है। गंगा के बाएँ किनारे पर आकर मिलने वाली नदियाँ जैसे गोमती, घाघरा और गंडक आदि में भी छोटी छोटी नौकाएँ चलाई जाती हैं। अब बात करते हैं हम national waterway नंबर टू की, जो कि ब्रह्मपुत्र नदी में धुबरी से लेकर सदिया तक आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर लंबा है। यह जो वाटर, यह वाटरवे नंबर टू है, इस, ये 26 दिसंबर 1988 को इसको वाटरवे नंबर टू घोषित किया गया था। सदिया से लेकर धुबरी तक आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर इस वाटरवे में ब्रह्मपुत्र नदी को जलमार्ग के रूप में गंगा नदी से जोड़कर इसका महत्व उत्तर प्रदेश और बिहार राज्यों के लिए बढ़ा दिया गया है। ब्रह्मपुत्र नदी है, इसमें इस पर धुबरी, तेजपुर, गुवाहाटी, नूनमती, जोगी, गोपी, पांडु आदि कई आंतरिक बंदरगाह भी, भी हैं। ब्रह्मपुत्र नदी के मुहाने से डिब्रूगढ़ तक लगभग एक हज़ार तीन सौ चौरासी किलोमीटर के लंबे जलमार्ग में स्टीमर सेवा और सदिया तक नावें भी चलती हैं। तीसरा वाटरवे नंबर तीन केरल में है, चंपाकारा नहर, उसको घोषित किया गया है। ये सिर्फ चौदह किलोमीटर है। चौथे नंबर पर चौथा waterway highway waterway number four, ये अरब देश के पश्चिम तट पर, अरब सागर के तट पर पश्चिम तट नहर है, जो कोल्लम कोटापुरम खंड है, एक सौ अड़सठ किलोमीटर लंबा है। पांचवा वाटरवे केरल में उद्योग मंडल नहर है, बाईस किलोमीटर लंबी। और छठा वाटरवे है असम में भागा से लखीमपुर तक।
केरल में की चंपाकारा और उद्योग मंडल नहर है, वो सहित पश्चिमी तट नहर के कोल्लम कोटापुर खंड की कुल लंबाई है 205 किलोमीटर। ये तो है हमारा जो वाटरवे है वो। इसके अलावा हम आंतरिक जल परिवहन में दक्षिण भारत की नदियों के ऊपर भी एक दृष्टिपात करते हैं। दक्षिण भारत की जो नदियाँ हैं वो मौसमी नदियाँ हैं और वर्षा ऋतु में ही प्रवाहित होती हैं ज़्यादातर। दक्षिण भारत में कृष्णा नदी के मुहाने से 60 किलोमीटर की दूरी तक वर्ष भर यातायात के लिए नौकाएं चलाई जाती हैं। नर्मदा नदी, नर्मदा नदी में ज्वार के समय जब ज्वार आता है उस समय साठ छियासठ किलोमीटर और अन्य समय में जब ज्वार नहीं आता है उस समय 10 किलोमीटर तक जलयान चलाए जा सकते हैं। तापी या ताप्ती नदी अपने मुहाने से 25 किलोमीटर दूरी तक जल यातायात के लिए उपयुक्त है। गोवा में मांडवी और जुआरी नदियां जल यातायात के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इन जलमार्गों से लगभग एक करोड़ टन लौह अयस्क के मरमगांव बंदरगाह तक ले जाया जाता है। गोवा में मांडवी और जुआरी नदियां हैं, इन जलमार्गों से एक करोड़ टन लगभग के लगभग जो लौह अयस्क है वो मार्मागांव बंदरगाह तक ले जाया जाता है, जिससे विदेशों को निर्यात कर दिया जाता है। भारत में कुछ नाव्य नहरें भी हैं। <clears throat> नाव्य नहरों में जो मुख्य मुख्य नहरें हैं वो इस तरह से हम देख सकते हैं क्रम से। नंबर वन पे पंजाब की सरहिंद नहर में हिमालय की लकड़ियां बहाकर लाई जाती हैं। दूसरे नंबर पर लेते हैं हम गंगा की नहरों में, इनमें पाँच सौ चौरासी किलोमीटर की दूरी तक नौकाएं चलाई जाती हैं। तीसरे नंबर पर लेंगे हम बंकिंगम नहर। बंकिंगम नहर है आंध्र प्रदेश तथा तमिलनाडु के पूर्वी तट के साथ साथ, इसमें 413 किलोमीटर की लंबाई तक नावें चलाई जाती हैं। चौथे नंबर पर लेते हैं आंध्र प्रदेश में कुरनूल कुडुप्पा नहर, इसमें भी नावें चलाई जाती हैं। पांचवें नंबर पर पश्चिम बंगाल में मिदनापुर नहर, जिसमें नावें प्रवाहित होती हैं, नाव्य नहरें हैं ये। और छठे छठी जो मुख्य नहर है नाव्य नहर, वह है दुर्गापुर बैराज तथा तुंगभद्रा से निकाली हुई नहरों में, इनमें सब में जहाज रानी का कार्य होता है। अब हम इसी संदर्भ में देखते हैं भारतीय अंतर्देशीय जल मार्ग प्राधिकरण। इसका जो इसकी स्थापना हुई थी वो हुई थी 27 अक्टूबर सन 1986 को, और इसका मुख्यालय है नोएडा में। Indian waterways authority of India का मुख्यालय नोएडा में है।
इसके क्षेत्रीय कार्यालय है भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण के क्षेत्रीय कार्यालय पटना, कोलकाता, गुवाहाटी और कोची में। तथा इसका शाखा कार्यालय, इसकी शाखा कार्यालय है वो है इलाहाबाद, बलिया, भागलपुर, फरक्का और कोलम में। ये हमने बात की भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण की। अब हम लेते हैं केंद्रीय अंतर्देशीय जल परिवहन निगम। अंग्रेजी में इसको हम कहेंगे central inland water transport corporation, short में इसको बोलते हैं सी I W T C. इसकी स्थापना मई उन्नीस सौ सड़सठ में की गई थी और इसका मुख्यालय है कोलकाता में। यह जो निगम है सी I W T C, यह मुख्य रूप से गंगा भागीरथी, हुगली सुंदरवन और ब्रह्मपुत्र नदियों में अंतर्देशीय माल की ढुलाई का प्रबंध करता है। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं महासागरीय जल परिवहन। महासागरीय जल परिवहन की हम बात करें तो हम बात हमारे सामने एक तथ्य उभर कर आता है कि हमारे देश की हमारे देश का जो तट है उसकी लंबाई है सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर लंबा है और इस तट पर भारत में तेरह तो मुख्य और लगभग 200 गौण बंदरगाह बने हुए हैं। बंदरगाह किसे कहेंगे? समुद्र अथवा नदी के किनारे पर स्थित वह नगर जिसमें एक पोताश्रय होता है, जहां जहाजों में माल उतारने तथा चढ़ाने की सुविधा होती है।
सात हजार।
पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर की लगभग लंबी समुद्र तटरेखा और 20 लाख वर्ग किलोमीटर से अधिक का समुद्री आर्थिक क्षेत्र है। देश का लगभग पचानवे प्रतिशत व्यापार समुद्री मार्ग से होता है और मूल्य स्तर के दृष्टिकोण से देखें तो देश का लगभग सत्तर प्रतिशत मूल्य स्तर का व्यापार समुद्री मार्ग से होता है। देश की सबसे बड़ी जहाजरानी कंपनी को प्राइवेट लिमिटेड से बदलकर पब्लिक लिमिटेड कर दिया गया था। इस कंपनी को भारत सरकार ने 24 फरवरी 2000 को मिनी रत्न का खिताब भी दिया था। इस कंपनी की देश की कुल भार वहन क्षमता का तीन दशमलव पाँच प्रतिशत है। इसे भारतीय जहाजरानी निगम लिमिटेड जो ये कंपनी है, इसकी वर्त इसके पास वर्तमान में, इस कंपनी के पास वर्तमान में इसके बेड़े में चौरासी पोत हैं।
अब हम जानेंगे भारत के प्रमुख समुद्री पत्तन। समुद्री पत्तनों पर यदि हम दृष्टिपात करेंगे, उनको जानने जानेंगे तो हमें जानकारी होगी कि भारत में जो तेरह बड़े बंदरगाह हैं वो पूर्वी और पश्चिमी तटों पर समान रूप से बनाए गए हैं।
पूर्वी तट पर कोलकाता, हल्दिया, पारादीप, विशाखापत्तनम, एन्नोर, चेन्नई और तूतीकोरन, ये बंगाल की खाड़ी पर पूर्वी जो तट है भारत का उस पर स्थित बंदरगाह हैं। और पश्चिम की तरफ हम देखें तो अरब सागर पर कांडला, मुंबई, नहावा शेवा या जवाहरलाल नेहरू पतन, मार्मगोवा, न्यू मंगलोर और कोची। इस तरह से हमारे देश में समुद्र तट पर कुल तेरह बड़े बंदरगाह हैं। अब हम एक एक को जानें तो जैसा कि आप इस मैप में देख पा रहे हैं, हम सबसे पहले लेते हैं कांडला बंदरगाह को। कांडला बंदरगाह ये भारत के गुजरात राज्य में कच्छ की खाड़ी में स्थित है। इस बंदरगाह में मुख्य रूप से वस्तुओं का आयात की आयात किया जाता है। इसका जो पृष्ठभूमि क्षेत्र है, इसका पक्ष प्रदेश है, उसमें अधिकांश गुजरात, Rajasthan का ज़्यादातर हिस्सा, पूरा पंजाब, अधिकांश हरियाणा, हिमाचल प्रदेश संपूर्ण और जम्मू कश्मीर को शामिल किया जाता है। इस कांडला बंदरगाह में इसके जो निकट के राज्य हैं, ये जो अभी अपन ने जिन राज्यों को जिन राज्यों की बात की, इनमें से खनिज तेल, सीमेंट, रसायन, सूती वस्त्र इत्यादि उद्योगों का विकास होने से इसका महत्व बढ़ गया है। इस बंदरगाह से भारी मात्रा में कपास, सूती वस्त्र, उर्वरक, कच्चा तेल, पोटास, फास्फेट, नमक आदि का निर्यात किया जाता है। दूसरा मुख्य बंदरगाह हम जानेंगे मुंबई बंदरगाह को। मुंबई में बंदरगाह है वो बंगाल की खाड़ी में स्थित है। मुंबई बंदरगाह एक प्राकृतिक बंदरगाह है जो मुंबई में स्थित है। इसे भारत का प्रवेश द्वार कहा जाता है। यह बंदरगाह अन्य बंदरगाहों की अपेक्षा अधिक विस्तृत है। इस बंदरगाह की क्षमता लगभग 200 टन से अधिक है। भारत का सर्वाधिक व्यापार इसी बंदरगाह से होता है। पश्चिमी तट का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह है मुंबई बंदरगाह। सर्वाधिक आयात करने वाला बंदरगाह यानी भारत का 20 प्रतिशत व्यापार इसी बंदरगाह से होता है। ये महत्वपूर्ण बंदरगाह है भारत का जो मुंबई में है, महाराष्ट्र राज्य में स्थित है और ये प्राकृतिक बंदरगाह है। इस बंदरगाह का जो पक्ष प्रदेश है अधिकांश महाराष्ट्र। इस बंदरगाह के साथ में जो दूसरा बंदरगाह है ना जवाहरलाल नेहरू, वो भी और इसका पृष्ठ प्रदेश दोनों का एक साथ ही हम जान लेते हैं। महाराष्ट्र का अधिकांश भाग, मध्य प्रदेश का पश्चिमी भाग, का आंशिक मध्य प्रदेश कह सकते हैं, दक्षिणी पूर्वी Rajasthan के हाड़ौती संभाग, हाड़ौती जो जिला हाड़ौती वो है भौगोलिक प्रदेश है, भौतिक प्रदेश है, उसका चा, उसके चारों जिले और पूर्वी Rajasthan के कुछ जिले, यहाँ तक कि उत्तर प्रदेश के पश्चिमी भाग भी इसमें शामिल किए जाते हैं। यहाँ यहाँ तक का जो व्यापार आयात निर्यात होता है इसी बंदरगाह से होता है। तीसरा बंदरगाह भी हम पढ़ेंगे महाराष्ट्र का नहावा सोवा बंदरगाह, जिसको जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह बोलते हैं। यह बंदरगाह कृत्रिम बंदरगाह है। यह महाराष्ट्र राज्य में स्थित मुंबई के पास समीपस्थ ही है। इसका निर्माण मुंबई बंदरगाह के भार को कम करने के लिए किया गया था। बंगाल की खाड़ी में स्थित इस बंदरगाह में इस बंदरगाह का निर्माण मुंबई बंदरगाह के दबाव को कम करने के लिए क्या किया गया। नहावा सेवा बंदरगाह देश का सबसे आधुनिक और सबसे अधिक सुविधा युक्त बंदरगाह है और यह शुष्क सामग्री के व्यापार के लिए प्रसिद्ध है। तीसरा बंदरगाह हम जानेंगे मार्मोगोवा बंदरगाह, जो कि बंगाल की खाड़ी में गोवा में गोवा में स्थित है। ईरान को ईरान को लौह अयस्क का निर्यात इसी मुर्मुगांव बंदरगाह से किया जाता है। इसकी जो स्थिति है वो जुआरी नदी पर है। नहा ये जो अपना मार्मोगोवा बंदरगाह है इसकी स्थिति जुआरी नदी पर है और ये प्राकृतिक बंदरगाह है। इस तरह से हमने चार बंदरगाह पढ़ लिए, कांडला, मुंबई, जवाहरलाल नेहरू और मार्मोगोवा। पांचवा बंदरगाह वो भी बंगाली खाड़ी में स्थित बंदरगाह न्यू मंगलोर। न्यू मंगलोर बंदरगाह कर्नाटक राज्य के समुद्र तट पर स्थित है। इस बंदरगाह से कुद्रेमुख की खान से निकला लौह अयस्क निर्यात किया जाता है। इस बंदरगाह से जो ये लौह अयस्क है वो निर्यात किया जाता है और ये कर्नाटक का सबसे बड़ा बंदरगाह है। अरब देशों में लौह अयस्क का निर्यात इसी बंदरगाह से किया जाता है। छठा बंदरगाह हम देखते हैं बंगाल की खाड़ी का कोची बंदरगाह, कोची या कोचीन बंदरगाह। <clears throat> ये भी बंगाली खाड़ी में स्थित एक महत्वपूर्ण बंदरगाह है जो भारतीय राज्य केरल के एर्नाकुलम जिले में स्थित है और यह एक प्राकृतिक बंदरगाह है। हम देखते हैं नेक्स्ट तूतीकोरन बंदरगाह। तूतीकोरन बंदरगाह तमिलनाडु राज्य में स्थित है और यह जो समु, ये जो बंदरगाह है समुद्र तट कम गहरा है यहाँ, इसलिए जलयान इस बंदरगाह से पाँच किलोमीटर दूर ही रोक दिए जाते हैं। इसका जो पृष्ठ प्रदेश है तूतीकोरन बंदरगाह का, ये तमिलनाडु का ही जो दक्षिणी और पूर्वी भाग है वही इसका पश्चिम प्रदेश है, ज़्यादातर वहीं उसी क्षेत्र का इसमें आयात निर्यात वहीं तक सीमित है। ये अरब सागर के, अरब सागर ये जो तट पर बन, बंदरगाह बने हुए हैं उसमें सबसे दक्षिण का बंदरगाह है। अब हम देखेंगे चेन्नई बंदरगाह को। चेन्नई बंदरगाह को जानेंगे। चेन्नई बंदरगाह देश का सबसे पुराना कृत्रिम बंदरगाह है। यह कृत्रिम बंदरगाह है, मानव निर्मित बंदरगाह है। चेन्नई बंदरगाह तमिलनाडु राज्य में स्थित है। साथ ही हमें ध्यान होना चाहिए कि तमिलनाडु ऐसा राज्य है जिसमें तीन बंदरगाह हैं, तूतीकोरन, चेन्नई और एन्नोर। नेक्स्ट हम देखते हैं एन्नोर बंदरगाह को। अरब सागर के तट पर स्थित, सॉरी बंगाल की खाड़ी के तट पर स्थित बंदरगाह एन्नोर बंदरगाह। इस बंदरगाह की स्थिति चेन्नई के समीप ही है और जो अगला बंद तमिलनाडु का क्षेत्र ही ये कवर करता है। पश्चिम इसका पश्चिम प्रदेश तमिलनाडु का क्षेत्र है। आंशिक रूप से चेन्नई और जो एन्नोर है इन दोनों का तमिलनाडु और दक्षिणी आंध्र प्रदेश का क्षेत्र होता है, वो पश्चिम प्रदेश है। अगला महत्वपूर्ण बंदरगाह विशाखापट्टनम। आप नक्शे में देख सकते हैं कि विशाखापट्टनम का जो पश्चिम प्रदेश है उसमें तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक का पूर्वी भाग और महाराष्ट्र का भी पूर्वी, सुदूर पूर्वी भाग है वो, और अधिकांश छत्तीसगढ़ और दक्षिणी पूर्व मध्य प्रदेश वो इसमें इसका पश्चिम प्रदेश माना जाता है। वो यहाँ तक का इसमें आयात निर्यात व्यापार यहाँ तक समावेशित है। और विशाखापत्तनम बंदरगाह है, ये देश बंग, ये बंदरगाह देश के पूर्वी तट पर एक महत्वपूर्ण स्थिति रखता है अपनी। ये प्राकृतिक है और गहरा बंदरगाह है, भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है ये। ये जहाज़ों का निर्माण और मरम्मत के लिए भी जाना जाता है। ये बंदरगाह अपने कार्यों की गुणवत्ता और उत्पादकता के लिए भारत में प्रसिद्ध है। इसके बाद में हम देखते हैं अगला जो पढ़ेंगे वो है पारादीप। कई बार इसको लिखने में प्रदीप बंदरगाह भी लिख दिया जाता है, इंग्लिश का जो ट्रांसलेशन किया जाता है हिंदी में प्रदीप, पारादीप, इसमें आप कंफ्यूज ना हो, एक ही है। ये जो पारादीप बंदरगाह है ये उड़ीसा राज्य में है, बंगाल की खाड़ी में स्थित है पारादीप बंदरगाह।
इसमें उड़ीसा का अधिकांश भाग इसका पश्चिम प्रदेश है। यह भारत के पूर्वी तट के निकट जो उड़ीसा राज्य है उसमें स्थित है। कोलकाता और विशाखापत्तनम बंदरगाह के लगभग बीच में स्थित प्राकृतिक संरचना वाला बंदरगाह है। इस बंदरगाह से उड़ीसा और बिहार के खनिजों का निर्यात किया जाता है और मशीन, उर्वरक, गंधक, इंजीनियरिंग सामान जैसे आयात किए जाते हैं वो हमारे इस पारादीप बंदरगाह से ही किए जाते हैं। इसके बाद में हम जानेंगे हल्दिया बंदरगाह को। हल्दिया बंदरगाह, ये हल्दिया बंदरगाह की स्थिति जो बंगाल की खाड़ी में कलकत्ता बंदरगाह के दक्षिण में हुगली नदी पर है। कलकत्ता बंदरगाह के भार को कम करने के लिए इसको बनाया गया था। हल्दिया में एक तेल शोधन कारखाना भी है, रिफाइनरी, जो हमें विदेश से क्रूड ऑयल, कच्चा तेल आयात करते हैं, उसको यहाँ रिफाइन कर, किया जाता है हल्दिया में। फिर अगला जो महत्वपूर्ण है बड़ा बंदरगाह है वो कोलकाता बंदरगाह। कोलकाता बंदरगाह पश्चिम बंगाल में हुगली नदी के किनारे स्थित एक कृत्रिम बंदरगाह है, प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है ये। यह पूर्वी तट का सबसे बड़ा और भारत का दूसरा बड़ा बंदरगाह है। कोलकाता बंदरगाह के दक्षिण में हल्दिया बंदरगाह को विकसित किया गया है। और हम जो अंतिम बंदरगाह पढ़ेंगे, भारत का जो बड़ा बंदरगाह है वो हमारा है पोर्ट ब्लेयर बंदरगाह। पोर्ट ब्लेयर बंदरगाह केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार में, इसको सन 2010 में तेरहवें बंदरगाह के रूप में मान्यता दी गई थी। इस तरह से हमने देखा कि जो भारत के इम्पोर्टेंट बंदरगाह है इनमें से जैसे मुंबई बंदरगाह और कोलकाता बंदरगाह। कोलकाता बंदरगाह का पृष्ठ जो पक्ष प्रदेश है, पृष्ठ प्रदेश है, उसमें आपका ये जो उत्तराखंड है इसका पूर्वी भाग, अधिकांश उत्तर प्रदेश जिसमें भारत की सबसे अधिक जनसंख्या निवास करती है, उत्तरी मध्य प्रदेश, उत्तरी छत्तीसगढ़ और उसके साथ ही ये पश्चिम बंगाल, बिहार, यानी अधिकांश जनसंख्या को और पूर्वी पूर्वी भारत के पूर्वोत्तर राज्य हैं, इनको इनको सेवाएं उपलब्ध करवाता है कोलकाता बंदरगाह। इसकी बहुत। अब हम जानेंगे आंतरिक जल परिवहन के विकास में बाधाएं कौन-कौन सी हैं। भारत के आंतरिक जल परिवहन के विकास में मुख्य बाधा है वो नदियों का मौसमी होना। दक्षिण भारत की अधिकांश नदियाँ मौसमी हैं, साल भर प्रवाहित नहीं होती, वर्षा ऋतु में ही प्रवाहित होती हैं और जल स्तर में परिवर्तन हो जाता है। यहाँ स्थायी रूप से जल स्तर समान नहीं रहता, कभी बढ़ जाता है कभी घट जाता है। अगला बिंदु हम देखें तो यहाँ जलप्रपात पर्याप्त हैं। जहाँ जल पर्याप्त होते हैं वहाँ परिवहन, जल परिवहन सुचारू रूप से संचालित नहीं हो सकता।
अवसाद की अधिकता, हमारे देश में नदियों में अवसाद अधिक है, इसलिए जो जल की गहराई है वो कम होती है। सदाबहानी नदियों से सिंचाई की नहरें निकालने से जल की कमी आ जाती है। जैसे हम देखते हैं गंग यमुना में कई नहरें निकाली गई हैं जिनसे सिंचाई की जाती है, पानी कम हो जाता है। तटीय क्षेत्र की नदियों में नदियों का जो पानी है वो लवणीय हो जाता लवणीय रहता है, इसलिए भी ये भी एक बाधा है जल परिवहन के विकास में। आंतरिक, अब हम जानेंगे आंतरिक जल परिवहन के लाभ। आंतरिक जो जल परिवहन है वो उसका सबसे महत्वपूर्ण लाभ तो यह है कि सबसे सस्ता परिवहन का साधन है। अन्य साधनों की तरह इसमें रखरखाव पर खर्च नहीं करना पड़ता। जैसे सड़कें बनानी पड़ती हैं, टूट फूट हो जाती है सड़कों की, रेल पटरियों की, वैसे इसमें कोई ऐसा झमेला है नहीं। ऊर्जा की बचत होती है। भारी सामान के लिए आंतरिक परिवहन, आंतरिक जल परिवहन उपयुक्त होता है। हवाई परिवहन को हम जानते हैं तीव्रगामी तो है, लेकिन उसमें भारी सामान का आयात निर्यात नहीं कर सकते, लेकिन भारी सामान के लिए सबसे अधिक उपयुक्त होता है जल परिवहन। वर्षा काल में पूर्वोत्तर की जो सड़क और रेल मार्ग अवरुद्ध हो जाता है, इसलिए भी जल परिवहनों का भारत के संदर्भ में या विश्व के संदर्भ में देखें तो ऐसे परिस्थितियों में ये लाभदायक होते हैं। और एक इम्पोर्टेंट लाभ है जल परिवहन में सबसे कम प्रदूषण होता है। नाव होती है, नाव नाव वगैरह स्टीमर जो चलाए जाते हैं या जलीय जहाज़ होते, इनमें पर इसमें प्रदूषण ना के बराबर होता है।